नमस्कार, मैं Mamta Sahu media for support news में आपका स्वागत करती हूं। आइए देखिए क्या है आज की खबरों में। मकान में लगी आग, दमकल की मदद से आग पर पाया गया काबू। मॉर्निंग वॉक पर गया था परिवार। सिटी कोतवाली थाना क्षेत्र के सुनालिया पुल के पास हुई घटना, लाखों का सामान जलकर खाक। कोरबा में एक मकान में अचानक आग लग गई। देखते ही देखते आग की लपटें उठने लगी। घटना सिटी कोतवाली थाना क्षेत्र के सुनालिया पुल के पास एक मकान में आग की सूचना पर दमकल ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। बताया जा रहा है, आग जब घर में लगी तो सुबह परिवार के सदस्य मॉर्निंग वॉक पर गए थे। आग की सूचना पर घर पहुंचे तो आग से घर का सामान जलकर खाक हो चुका था। मौके पर पहुंची सिटी कोतवाली पुलिस ने दमकल की मदद से आग पर काबू पाया, लेकिन घर में रखे लाखों का सामान जलकर खाक हो गए। बताया जा रहा है आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी।
112 द्वारा सूचना मिला था सर कि SS plaza के सामने में घर है, वो घर में आग लगा है।
यहाँ पर
एक साइड में जला हुआ था,
जो घर के सामान।
लगभग काफ़ी सारे सामान जल गए, किचन छोड़ के बाकी सब सामान जल गए।
मीडिया फॉर सपोर्ट के लिए इमरान मलिक की रिपोर्ट। रिहायशी इलाकों में पहुंचा बारहसिंगा, कुत्तों के हमले से बारहसिंगा की हुई मौत। पानी की तलाश में पहुंचा था तालाब। कोरबा वन मंडल के करतला वन परिक्षेत्र के बरपाली रेंज के ग्राम मोहरा में जंगल से भटक कर पानी की तलाश में बारहसिंगा गांव के करीब तालाब पहुंच गया। जैसे ही कुत्तों की नजर बारहसिंगा पर पड़ी तो दौड़कर उस पर हमला कर दिया। ग्रामीणों ने बारहसिंगा को कुत्तों से बचाया, लेकिन कुछ देर में ही उसकी मौत हो गई। इस घटना की सूचना ग्रामीणों ने वन विभाग को दी। मौके पर पहुंचकर वन विभाग की टीम ने पंचनामा कार्रवाई कर बारहसिंगा का पोस्टमार्टम के बाद अंतिम संस्कार किया। मीडिया फॉर सपोर्ट के लिए ईश्वर राठिया की रिपोर्ट। कटघोरा डीएफओ के खिलाफ गोंडवाना गणतंत्र पार्टी ने बनाई रणनीति, 15 फरवरी को करेंगे कलेक्ट्रेट में धरना प्रदर्शन। कोरबा के पाली तानाखार विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक, पार्टी के संस्थापक दादा हीरा सिंह मरकाम के निधन के बाद गोंडवाना गणतंत्र पार्टी की बागडोर संभालने वाले नवनियुक्त राष्ट्रीय अध्यक्ष तुलेश्वर सिंह कटघोरा के पीडब्ल्यूडी विश्राम गृह में प्रेस वार्ता करते हुए पत्रकारों से रूबरू हुए और अपनी पार्टी की आगामी रणनीतियों को सामने रखा। तुलेश्वर सिंह मरकाम ने पत्रकारों से विभिन्न मुद्दों पर बेबाकी से चर्चा की। उन्होंने मौजूदा प्रदेश की कांग्रेस सरकार पर भी निशाना साधा, तो वहीं वन्य प्राणियों की मौत व भ्रष्टाचार के मामलों में घिरी वन मंडल की विवादित डीएफओ शमा फारूकी को भी आड़े हाथ लिया। वन मंडल कटघोरा के खिलाफ हुए आंदोलन पर सरकार ने कोई संज्ञान अब तक नहीं लिया है, लिहाजा वे 15 फरवरी को बड़ी संख्या में कोरबा में एकजुट होंगे और कलेक्टर परिसर में ही धरना भी देंगे।
छत्तीसगढ़ प्रदेश में कोरबा जिला का खनिज संसाधन से भरा पूरा जिला है और यहाँ पर खनिज संसाधन है, पानी है, उसके बाद भी इस ज़िले के लोग भूखे प्यासे तड़प रहे हैं। बांगो डैम होने पर भी यहाँ के लोगों को पानी नहीं मिल रही है। खनिज संसाधन होने के बाद भी यहाँ के गरीब आदिवासी मजदूर बाहर अन्य प्रदेशों पर काम करने जा रहे हैं। कोरबा जिला में इतने बड़ा वनांचल होने के बाद भी यहाँ पर संसाधन सीमित हैं। इन सभी मुद्दों को लेकर के गोंडवाना गणतंत्र पार्टी आगामी 15 फरवरी को जिला कलेक्टर कार्यालय का घेराव करने जा रही है। साथियों, मुख्य विषय है वन अधिकार अधिनियम 2006 में पास हुआ, आज तक के मूल निवासियों को पट्टा वितरण का काम नहीं हुआ है। पंचायत एक्सटेंशन पेशा अधिनियम 1996 पालन पेशा अधिनियम 1996 को लागू किया गया है, परंतु आज तक के उसके नियमावली सरकार नहीं बना पाई। साथियों, ऐसी परिस्थिति में सरकार को कुंभकर्णी नींद से जगाने के लिए गोंडवाना गणतंत्र पार्टी धरना प्रदर्शन करके, ज्ञापन सौंप करके सरकार को संज्ञान में सरकार को जगाने का काम कर रही है। साथियों।
MEDIA4SUPPORT के लिए मनहरण साहू की रिपोर्ट। बलवा लूटपाट के मामले में दिलीप को भेजा गया जेल। गिरफ्तारी के दौरान दीपका थाना के सामने छत्तीसगढ़ क्रांति सेना के कार्यकर्ताओं ने किया प्रदर्शन। कोरबा के दीपका थाना क्षेत्र के ग्राम रतीजा स्थित प्लांट के गेट पर मंगलवार को रास्ता रोककर बलवा और लूटपाट के मामले में दीपका पुलिस ने शनिवार को छत्तीसगढ़ क्रांति सेना के दिलीप मिरी को गिरफ्तार किया। इसकी जानकारी होते ही संगठन के पदाधिकारी व सदस्यों समेत आसपास के उपक्रमों के काम करने वाले मजदूर बड़ी संख्या में दीपका थाना के सामने पहुंचे, जो प्रदर्शन करने लगे। वे कंपनी की ओर से कराए एफआईआर को झूठा बताते हुए दिलीप मिरी को रिहा करने और ऐसा नहीं होने की स्थिति में सामूहिक गिरफ्तार करने की मांग करने लगे। स्थिति को देखते हुए दीपका थाना में बड़ी संख्या में पुलिस बल बुला लिया था। भीड़ को हटाने कहा गया, नहीं हटाने पर दोपहर में भीड़ को हटाते हुए पुलिस दिलीप को बस में बिठाकर कटघोरा न्यायालय ले गई, जहां पेश करने पर जमानत के अभाव में दिलीप को जेल भेजा गया। दीपका थानेदार हरीश चंद्र टांडेकर ने बताया कि रतीजा प्लांट के सुरक्षा अधिकारी सुरेश कुमार गोप की एफआईआर पर आरोपी दिलीप की गिरफ्तारी की गई। एफआईआर में गोप ने मंगलवार की दोपहर प्लांट के गेट पर छत्तीसगढ़ क्रांति सेना के सुरजीत सोनी, सुरेश पटेल, दिलीप मेरी, उमा गोपाल, अजय पटेल व अन्य लोगों द्वारा कर्मियों को जाने से रोकने व मारपीट करना बताया है। MEDIA4SUPPORT के लिए राजेश साहू की रिपोर्ट।
बुलेटिन में अब वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
आवश्यक सूचना, सभी सम्माननीय केबल कनेक्शन उपभोक्ताओं को सूचित किया जाता है कि जिन उपभोक्ताओं का नया NXT STB box MPEG 4 का पेमेंट नहीं हुआ है, वह कृपया कर अपना STB box का पेमेंट 500 रुपए जल्द जमा करने का कष्ट करें। धन्यवाद। Film satellite cable TV, Ghantaghar, Korba. Siddhi Vinayak hospital, a unit of orthopaedic surgery and trauma management. अब हड्डियों से संबंधित रोगों के उपचार के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं। जटिल एवं असाध्य रोगों का सफल इलाज आपके अपने शहर में रियायत शुल्क में विशेषज्ञ चिकित्सक द्वारा उपचार। घुटने और जोड़ों के सफल प्रत्यारोपण, जटिल फ्रैक्चर एवं जोड़ों का सफल ऑपरेशन, गठियावात, जोड़ों के दर्द का उपचार, टेढ़े मेढ़े हड्डियों का बेहतर इलाज, हड्डियों की जन्मजात विकृतियों का उपचार। इसके अलावा OPD 1-2 की सुविधा, modern pathology lab, private semi private general ward की सुविधा, modern digital x-ray, ECG, ICU, 5 बिस्तरों वाला वेंटिलेटर की सुविधा, pharmacy, OTT, waiting area, canteen की सुविधा, सर्व सुविधा युक्त गार्डन, 24 घंटे एम्बुलेंस एवं आपातकालीन सुविधा उपलब्ध। हमारा पता सिद्धि विनायक हॉस्पिटल, डॉक्टर शतदल नाग, हड्डी रोग विशेषज्ञ, प्लॉट नंबर 52, ब्लूबर्ड स्कूल के पीछे, कोसाबाड़ी, कोरबा।
सर्व सुविधा युक्त दंत चिकित्सालय Vivek dental clinic, best hygienic clinic, specialised dental surgeon doctor Vivek Ranjan Mahato, BDS specialised dental surgeon. हमारी उपलब्ध सुविधाएं: computerised OPG machine, dental x-ray, दांतों की सफाई और ब्लीचिंग अल्ट्रासोनिक स्केलर द्वारा, क्राउन एवं ब्रिज फिक्सिंग दांत, सभी प्रकार के क्राउन, मेटल और सेरेमिक, कॉस्मेटिक फिलिंग, टेढ़े मेढ़े दांत व बाहर निकले दांतों का इलाज फिक्स स्ट्रेट वायर तकनीक द्वारा, single setting root canal treatment, Battisi set, dental implant, बिना अगल बगल के दांत घिसे फिक्स दांत लगाने की सुविधा, फिक्स बत्तीसी लगवाने की सुविधा, डेंटल इम्प्लांट फिक्स दांत, सभी प्रकार के दांत, स्मार्ट कार्ड व राशन कार्ड द्वारा इलाज में 15 से 25% की छूट।
क्लिनिक का पता सिटी सेंटर मॉल के बाजू में, पावर हाउस रोड, कोरबा। संपर्क करें 9098052888, 7067299991, 9981510543।
NXT digital new MPEG 4 box, जिसमें high quality picture, high quality sound के साथ 451 चैनल का प्रसारण। NXT MPEG 4 box में साथ में देखिए लोकल न्यूज, छत्तीसगढ़ी चैनल और 24 NXT local bucket non stop प्रसारण। तो आज ही NXT digital से जुड़ें और उठाएं मौके का फायदा।
NXT digital network अब बालको केबल नेटवर्क में, साथ ही BSNL giga fibre, नया फाइबर इंटरनेट कनेक्शन के लिए बालको नगर में संपर्क करें इन नंबरों पर 9425544738, 8818844018।
माँ दुर्गा ज्योतिष, हमारा उद्देश्य आपकी सेवा। जीवन में आ रही किसी भी समस्या का ज्योतिषी समाधान। क्या अच्छे कर्म करते हुए भी जीवन में है असफल? क्या बनते बनते बिगड़ जाते हैं कार्य? क्या रिश्तों में नहीं रही पहले जैसी गर्मजोशी? शिक्षा संबंधी समस्या, संतानहीनता, नौकरी या व्यवसाय में परेशानी, जमीन जायदाद या कोर्ट कचहरी के मामले, विवाह संबंधी समस्या, नजर दोष, किसी भी प्रकार का प्रश्न जो आपके मन को विचलित कर रहा हो तो उठाएं अपना फोन और करिए हमसे सीधा संपर्क, वो भी निशुल्क। काशी के विख्यात ज्योतिष एस्ट्रो सेंटर, माँ दुर्गा ज्योतिष। संपर्क सूत्र 7668472447।
NXT digital new MPEG 4 box, जिसमें high quality picture, high quality sound के साथ 451 चैनल का प्रसारण। NXT MPEG 4 box में साथ में देखिए लोकल न्यूज, छत्तीसगढ़ी चैनल और 24 NXT local bucket non stop प्रसारण। 1250 रुपए का बॉक्स पुराने ग्राहकों को मात्र 500 रुपए में दिया जा रहा है। तो आज ही NXT digital से जुड़ें और उठाएं मौके का फायदा। संपर्क करें film satellite and cable TV। Mobile number 7745901786, 9630307395।
Korba में निगम के वार्ड 64 गुड़देवा में नववर्ष मिलन समारोह का आयोजन किया गया। इस अवसर पर सुभाष ब्लॉक के बीजेपी पार्षद पप्पी सिंह और पूर्व विधायक प्रतिनिधि महेंद्र सिंह ने राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल के समक्ष किया कांग्रेस प्रवेश। नए साल के शुरू होते ही नववर्ष मिलन समारोह का आयोजन किया जा रहा है। इसी कड़ी में निगम के वार्ड 64 गुड़देवा में नववर्ष मिलन समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें प्रदेश के राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल, निगम के महापौर राजकिशोर प्रसाद शामिल हुए। वार्ड वासियों को नववर्ष की बधाई के साथ कोरोना से पूरी तरह मुक्ति की ईश्वर से कामना की। इस अवसर पर सुभाष ब्लॉक के बीजेपी पार्षद पप्पी सिंह और पूर्व विधायक प्रतिनिधि महेंद्र सिंह ने राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल के समक्ष कांग्रेस में प्रवेश किया। कांग्रेस प्रवेश पर पप्पी सिंह ने कहा कि पहले से कांग्रेसी रहा हूं, केंद्र सरकार द्वारा कृषि कानून लगाया गया, उसका विरोध करता हूं।
मनमोर्चा कार्यक्रम किया जा रहा है और मैं केंद्र सरकार के बनाए हुए तीनों कृषि कानून के विरोध करते हुए और घर वापस आ रहा हूँ, क्योंकि मैं पहले कांग्रेस में ही था और वापस मैं कांग्रेस का दामन थाम रहा हूँ। और चूँकि मैं उस केंद्र में बने हुए कृषि कानून का विरोध करता हूँ। मैं पहले से भी कांग्रेसी था और अभी मेरे को खुशी दुगनी है। मैं बता ना, कृषि कानून के विरोध में मैं इस चीज़ को वापस कांग्रेस में आया। मुझे कांग्रेस की रीति नीति ठीक लगी और ये कांग्रेस किसी भाजपा के बनाए हुए कृषि कानून का विरोध करते हुए मैं यहाँ वापस।
माननीय जयशंकर अग्रवाल जी, उनका लोगों से जो कोरोना काल की वजह से दूरी बन गई थी और एक नव वर्ष का एक आगमन हुआ था, तो अपने पब्लिक के बीच में, अपने लोगों के बीच में आने का एक अवसर है और इसीलिए उन्होंने कार्यक्रम रखी है ताकि नव वर्ष की बधाई हो जाए और लोगों से सामंजस्य बन जाए, जो दूरी बनी थी वो खत्म हो जाए। भाई शैलेंद्र सिंह जी पार्षद हैं और जिन्हें हम प्यार से पप्पू कहते हैं, वो शुरू से कांग्रेसी रहे हैं और आज उन्होंने जो बड़े स्तर पे किसानों के साथ जो अन्याय हो रही है केंद्र सरकार द्वारा, उनके खिलाफ में उन्होंने आज पुनः गृह प्रवेश किया। हमने यह नहीं कि कांग्रेस में शामिल हुआ नहीं कह सकते, पुनः हमारे गृह प्रवेश किए, कांग्रेस में वापस आए हैं।
MEDIA4SUPPORT के लिए बाकी मोंगरा से मनहरन साहू की रिपोर्ट। कोरबा में गणतंत्र दिवस की तैयारी सीएसईबी फुटबॉल ग्राउंड में चल रही है। मार्च पास्ट का रिहर्सल किया जा रहा है। कोविड-19 के कारण इस बार नहीं होगा सांस्कृतिक कार्यक्रम। गणतंत्र दिवस समारोह में जिले के प्रभारी मंत्री डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम करेंगे ध्वजारोहण। कोरबा जिले में गणतंत्र दिवस मुख्य समारोह की तैयारी सीएसईबी फुटबॉल ग्राउंड में चल रही है। छत्तीसगढ़ पुलिस, नगर सेना, CISF, NCC, scout and guide march past का रिहर्सल किया। कोविड-19 के कारण इस बार संक्षिप्त कार्यक्रम होगा। इस बार सांस्कृतिक कार्यक्रम भी नहीं होगा। जिले के प्रभारी मंत्री डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के अवसर पर सीएसईबी फुटबॉल ग्राउंड में आयोजित जिले के मुख्य गणतंत्र दिवस समारोह में ध्वजारोहण करेंगे और पुरस्कार वितरण कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे। कोरोना वॉरियर्स का सम्मान विशेष रूप से किया जाएगा। MEDIA4SUPPORT के लिए इमरान के साथ रामकुमार यादव की रिपोर्ट। बेंगलुरु से बरामद की गई अपहृत किशोरी, उरगा पुलिस ने आरोपी युवक को किया गिरफ्तार। कोरबा के उरगा थाना क्षेत्र के एक गांव में रहने वाली नाबालिग लड़की 8 जनवरी से लापता थी। परिजनों की शिकायत पर पुलिस विवेचना कर रही थी। अपहृत बालिका व अज्ञात आरोपी की पतासाजी करने साइबर सेल की मदद ली गई। सुराग मिलने पर उरगा के सहायक उपनिरीक्षक दिलाराम मनहर व आरक्षक भीषम नारंग नाबालिग के पिता व उसके फूफा के साथ निजी साधन से इंदौर व देवास के लिए रवाना किया गया, जहां सूचना मिली कि कर्नाटक के थाना अलावल्ली क्षेत्र के ग्राम बिद्रली बेंगलुरु में कुछ हिंदी भाषी लोग मजदूरी करने के लिए किराए पर मकान लेकर रहते हैं। पुलिस ने यहां एक मकान में आरोपी विष्णु पंचौली के पास से नाबालिग को बरामद किया। पीड़िता से पूछताछ के बाद पुलिस ने पॉक्सो एक्ट जोड़ा गया। आरोपी युवक को कोरबा लाकर न्यायिक अभिरक्षा में जेल भेज दिया गया।
क्षेत्रांतर्गत ग्राम का एक व्यक्ति आकर के थाना में सूचना दिया कि उसकी नाबालिग लड़की कहीं लापता हो गई है, उसको कोई अपहरण कर ले गया है, ऐसा करके शंका जाहिर की है, क्योंकि वो लोग देखे थे कि व्हाट्सएप और फेसबुक को चलाती थी, तो उसके अतिरिक्त इनको कोई जानकारी नहीं था। लड़की यहाँ से निकली है 8 तारीख को 11:30 बजे, फिर उसके बाद वापस नहीं आई। तो हम लोग साइबर सेल की मदद लिए, आरोपी पकड़ाया बिदरल्ली बेंगलुरु से, वहीं मतलब अपहृता के साथ में पकड़ाया, वो दोनों जने थे।
MEDIA4SUPPORT के लिए रामकुमार यादव की रिपोर्ट। घाटाद्वारी तालाब के किनारे युवक का शव मिला, चोट के निशान से हत्या की आशंका, उरगा पुलिस जांच में जुटी। कोरबा के उरगा थाना क्षेत्र के ग्राम घाटाद्वारी में तालाब किनारे शनिवार की सुबह एक युवक का शव मिला। मृतक की पहचान गांव के ही इतवार सिंह के रूप में की गई, जिसके शरीर में चोट के निशान को देखते हुए ग्रामीण मामले में हत्या की आशंका जता रहे हैं। मामले में उरगा पुलिस मर्ग कायम कर जांच कर रही है। एक सप्ताह के भीतर उरगा थाना क्षेत्र में इस तरह संदिग्ध परिस्थितियों में शव मिलने का यह दूसरा मामला है। इससे पहले कोरबा चांपा रोड के किनारे खेत में एक युवक का शव मिला था, जिसके सिर पर चोट के निशान होने से उस मामले में भी हत्या की आशंका है। उस मामले में मृतक की शिनाख्त नहीं हो सकी है, जिससे माना जा रहा है कि उसे दूसरे जगह मारकर शव को ठिकाने लगाने खेत में लाकर फेंका गया। उरगा पुलिस मामले की जांच में जुटी है। MEDIA4SUPPORT के लिए रामकुमार यादव की रिपोर्ट। बुलेटिन में अब वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
Siddhi Vinayak hospital, a unit of orthopaedic surgery and trauma management. अब हड्डियों से संबंधित रोगों के उपचार के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं। जटिल एवं असाध्य रोगों का सफल इलाज आपके अपने शहर में रियायत शुल्क में विशेषज्ञ चिकित्सक द्वारा उपचार। घुटने और जोड़ों के सफल प्रत्यारोपण, जटिल फ्रैक्चर एवं जोड़ों का सफल ऑपरेशन, गठियावात, जोड़ों के दर्द का उपचार, टेढ़े मेढ़े हड्डियों का बेहतर इलाज, हड्डियों की जन्मजात विकृतियों का उपचार। इसके अलावा OPD 1-2 की सुविधा, modern pathology lab, private semi private general ward की सुविधा, modern digital x-ray, ECG, ICU, 5 बिस्तरों वाला वेंटिलेटर की सुविधा, pharmacy, OTT, waiting area, canteen की सुविधा, सर्व सुविधा युक्त गार्डन, 24 घंटे एम्बुलेंस एवं आपातकालीन सुविधा उपलब्ध। हमारा पता सिद्धि विनायक हॉस्पिटल, डॉक्टर शतदल नाग, हड्डी रोग विशेषज्ञ, प्लॉट नंबर 52, ब्लूबर्ड स्कूल के पीछे, कोसाबाड़ी, कोरबा।
सर्व सुविधा युक्त दंत चिकित्सालय Vivek dental clinic, best hygienic clinic, specialised dental surgeon doctor Vivek Ranjan Mahato, BDS specialised dental surgeon. हमारी उपलब्ध सुविधाएं: computerised OPG machine, dental x-ray, दांतों की सफाई और ब्लीचिंग अल्ट्रासोनिक स्केलर द्वारा, क्राउन एवं ब्रिज फिक्सिंग दांत, सभी प्रकार के क्राउन, मेटल और सेरेमिक, कॉस्मेटिक फिलिंग, टेढ़े मेढ़े दांत व बाहर निकले दांतों का इलाज फिक्स स्टेट वायर तकनीक द्वारा, Single setting root canal treatment, Battisi set, dental implant, बिना अगल बगल के दांत घिसे फिक्स दांत लगाने की सुविधा, फिक्स बत्तीसी लगवाने की सुविधा, डेंटल इम्प्लांट फिक्स दांत, सभी प्रकार के दांत, स्मार्ट कार्ड व राशन कार्ड द्वारा इलाज में 15 से 25% की छूट।
क्लिनिक का पता सिटी सेंटर मॉल के बाजू में, पावर हाउस रोड, कोरबा। संपर्क करें 9098052888, 7067299991, 9981510543।
NXT digital new MPEG 4 box, जिसमें high quality picture, high quality sound के साथ 451 चैनल का प्रसारण। NXT MPEG 4 box में साथ में देखिए लोकल न्यूज, छत्तीसगढ़ी चैनल और 24 NXT local bucket non stop प्रसारण। तो आज ही NXT digital से जुड़ें और उठाएं मौके का फायदा।
NXT digital network अब बालको केबल नेटवर्क में, साथ ही BSNL giga fibre, नया फाइबर इंटरनेट कनेक्शन के लिए बालको नगर में संपर्क करें इन नंबरों पर 9425544738, 8818844018।
माँ दुर्गा ज्योतिष, हमारा उद्देश्य आपकी सेवा। जीवन में आ रही किसी भी समस्या का ज्योतिषी समाधान। क्या अच्छे कर्म करते हुए भी जीवन में है असफल? क्या बनते बनते बिगड़ जाते हैं कार्य? क्या रिश्तों में नहीं रही पहले जैसी गर्मजोशी? शिक्षा संबंधी समस्या, संतानहीनता, नौकरी या व्यवसाय में परेशानी, जमीन जायदाद या कोर्ट कचहरी के मामले, विवाह संबंधी समस्या, नजर दोष, किसी भी प्रकार का प्रश्न जो आपके मन को विचलित कर रहा हो तो उठाएं अपना फोन और करिए हमसे सीधा संपर्क, वो भी निशुल्क। काशी के विख्यात ज्योतिष एस्ट्रो सेंटर, माँ दुर्गा ज्योतिष। संपर्क सूत्र 7668472447।
NXT digital new MPEG 4 box, जिसमें high quality picture, high quality sound के साथ 451 चैनल का प्रसारण। NXT MPEG 4 box में साथ में देखिए लोकल न्यूज, छत्तीसगढ़ी चैनल और 24 NXT local bucket non stop प्रसारण। 1250 रुपए का बॉक्स पुराने ग्राहकों को मात्र 500 रुपए में दिया जा रहा है। तो आज ही NXT digital से जुड़ें और उठाएं मौके का फायदा। संपर्क करें film satellite and cable TV. Mobile number 7745901786, 9630307395।
हेल्पलाइन नंबर में शिकायत कर सकते हैं कामगार। श्रमिकों को दी जा रही योजनाओं की जानकारी। छत्तीसगढ़ श्रम कल्याण मंडल अध्यक्ष शफी अहमद ने दी प्रेस वार्ता में जानकारी। श्रमिकों से अधिकतम 8 घंटे कार्य कराने का प्रावधान है। अतिरिक्त समय कार्य करने पर अतिरिक्त पारिश्रमिक देने व कार्य के दौरान 4 घंटे बाद 1 घंटे का विश्राम भोजन अवकाश देने का नियम है। साप्ताहिक अवकाश व अर्जित अवकाश का यह नियम है। अगर किसी भी नियोजन कंपनी द्वारा श्रमिकों के हित को दरकिनार कर कार्य किया जा रहा है तो वे श्रम कल्याण मंडल के हेल्पलाइन नंबर में अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। ये बातें छत्तीसगढ़ श्रम कल्याण के अध्यक्ष शफी अहमद ने प्रेस क्लब तिलक भवन में पत्रकार वार्ता के दौरान कही। उन्होंने बताया कि श्रम कल्याण बोर्ड 3 भागों में विभक्त है: श्रम मंडल, कर्मकाल मंडल व असंगठित कर्मकाल मंडल या उससे नियोजित है। वह श्रम मंडल शासन की योजनाओं की जानकारी देने के साथ शिकायतों पर त्वरित कार्रवाई करने का काम श्रम कल्याण मंडल कर रहा है। इसके लिए हेल्पलाइन नंबर और ईमेल आईडी जारी किया गया है।
श्रम कल्याण बोर्ड के माध्यम से एक जागरूकता अभियान भी चलाई जा रही है कि श्रमिकों के क्या अधिकार हैं और शासन की कौन कौन सी योजनाएं संचालित हैं, उन योजनाओं का लाभ वहां तक पहुंच रहा है कि नहीं। और दूसरी बात यह है कि जितने श्रमिक अगर किसी संस्थान में काम कर रहे हैं, श्रम कल्याण बोर्ड के माध्यम से भी जैसे वैसे श्रमिक जो 10 या 10 से अधिक की संख्या में एक साथ काम कर रहे हैं, वो श्रम कल्याण बोर्ड के दायरे में आएंगे और उनका यदि पंजीयन नहीं है तो ये भी ये स्थिति बनेगी कि श्रम विभाग की जितनी योजनाएं हैं उसका लाभ उनको नहीं मिल सकता। तो इस संबंध में वो भी जागरूक कर रहे हैं कि यदि श्रम कल्याण मंडल के माध्यम से यदि पंजीयन नहीं है तो हेल्पलाइन नंबर जारी की गई है कि इस नंबर पे वो अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। श्रम कल्याण मंडल के माध्यम से त्वरित कार्रवाई कराई जाएगी और उसका पंजीयन भी संस्थान के माध्यम से कराया जाएगा। अगर ESIC में रजिस्ट्रेशन नहीं है तो इस मामले में भी संबंधित संस्थान को नोटिस दी जाएगी और मजबूर किया जाएगा कि वो ESIC का पंजीयन वो कराएं। और उसी तरीके से PF का अगर पंजीयन नहीं है तो उसके लिए भी हम संस्थान को बाध्य करेंगे श्रम कल्याण बोर्ड के माध्यम से, जिससे कि श्रमिक का जितना हित हो सके इस डिपार्टमेंट के माध्यम से जो अधिकार उनको मिले हुए अधिकार हैं उन अधिकारों से वंचित न हो पाए। मूल उद्देश्य हमारा ये है।
MEDIA4SUPPORT के लिए रामकुमार यादव की रिपोर्ट।
नमस्कार, जय श्री कृष्णा। प्रिय दर्शकों, हाजिर हूँ इस विशेष कार्यक्रम कुंडली योग में। मैं पंडित शुभम पांडे लेकर के आया हूँ आप लोगों के बीच में कुछ विशेष जानकारियाँ। आज मैं बात करने वाला हूँ व्यक्ति के शादी, विवाह और बंधन के बारे में। बहुत सारे ऐसे जातक या जातिका होंगे जो अपने लाइफ, अपने कैरियर में हर वो मुकाम को हासिल कर लिए हैं, लेकिन जब शादी, विवाह और बंधन को लेकर के जब बारी आती है तो बहुत बार ये होता है कि उनके पसंद का जातक या जातिका कभी पसंद नहीं आती।
या मैंने बहुत बार देखा है बहुत सारे रिश्तों के बारे में कि रिश्ते तो बहुत सारे आते हैं लेकिन रिश्ते बीच में ही टूट जाते हैं। या मैंने ये देखा है कि व्यक्ति के जीवन में शादी तो हो जाती है, कुछ समय तक सारी की सारी चीज़ें वगैरह ठीक चलती हैं, लेकिन बीच में कुछ कुछ चीज़ों को लेकर के नोकझोंक वगैरह शुरू हो जाती है, फिर उन लोगों को दूर होना पड़ता है। तीसरी बात, मैंने बहुत सारे रिश्तों के बारे में मैंने देखा है जहां पे व्यक्ति अपने जीवन में एक दूसरे के साथ में बेइंतहा प्यार करता है। लोग एक दूसरे के साथ में यहाँ तक कसम भी खा बैठते हैं कि हाँ मैं आपके साथ में हमेशा हमेशा रहूंगा, मैं आपसे कभी भी जुदा नहीं होऊंगा। जहां पे व्यक्ति इतना अटूट प्रेम होने के बावजूद भी मैंने कुछ कुछ रिश्तों को मैंने देखा है कि लोगों को अलग होना पड़ा है। तो आज मेरा आज यही टॉपिक रहने वाला है। मेरे साथ के एक अभी कुछ दिन पहले एक सहयोगी आए थे और उनका एक कथन था कि गुरुजी आज आप शादी विवाह और बंधन के बारे में कुछ चीज़ें या कुछ जानकारियाँ वगैरह प्रदान कराइए। तो आज मैं उसी चीज़ को लेकर के मैं बात करने वाला हूं। साथ में समस्त भक्तगण और श्रोतागण से मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपके जीवन में भी अगर ऐसी किसी भी प्रकार की दिक्कत परेशानी वगैरह है तो आप नीचे फ्लैश किए जा रहे नंबरों पे आप बेझिझक आप हमसे डायरेक्ट आप बात कर सकते हैं। अब मैं बात करने वाला हूं कि पत्रिका में किन किन वजहों से किन किन स्थितियों में आपके साथ में ऐसे दिक्कत परेशानी वगैरह बनती है। सबसे पहले जब पत्रिका में मंगल 1, 4, 7, 8, 12 भाव में विद्यमान होते हैं तो व्यक्ति की पत्रिका होती है मांगलिक, और मांगलिक के वजह से व्यक्ति की शादी लगभग 30 वर्ष प्लस के उपरांत में ही उसके मनमाफिक रिश्ता उसको मिलता है। दूसरे नंबर पे अगर आपके पत्रिका में लग्नेश आपका शुक्र है, पंचम स्थान पे चंद्रमा विराजमान हुए हैं, मंगल आपके अष्टम स्थान पे या फिर द्वादश स्थान पे सूर्य विराजमान हो गए हैं, तो ऐसे स्थितियों में व्यक्ति के जीवन में रिश्ते तो बहुत सारे आते हैं लेकिन वो बात नहीं बन पाती है। जहां पे एक दूसरा कारण ये भी बनता है कि पत्रिका में अगर शुक्र किसी भी अवस्था में निर्बल हो चुके हैं या फिर पाप ग्रहों से वो ग्रसित हो रहा है तो व्यक्ति के जीवन में शादी विवाह बंधन को लेकर के बात नहीं बन पाती है। दूसरा कारण अब मैं बात करूंगा कि व्यक्ति के जीवन में एक दूसरे के साथ में बहुत सारा अटूट प्यार रहता है लेकिन वह रिश्ता बीच में ही क्यों टूट जाता है। जब पत्रिका में लग्नेश बुध हो, बुध जाकर के पंचम स्थान पे विराजमान हुए हों, शुक्र किसी भी 6, 8, 12 भावों में से किसी भी स्थान पे गए हो, शुक्र की स्थिति ठीक ना हो, सूर्य द्वादश भाव में गए हो, तो ऐसे जगहों पे ऐसे स्थितियों में व्यक्ति के जीवन में सब कुछ ठीक ठाक होने के बावजूद भी वह रिश्ता लंबे समय तक नहीं चल पाता, वह रिश्ता बीच में ही टूट जाता है। घर, परिवार, समाज के लोग उस रिश्तों को बहुत बार मैंने देखा है कि ऐसे स्थितियों में समाज उसको, उस रिश्ते को एक्सेप्ट नहीं कर पाता है। आगे सबसे बड़ा तीसरा कारण कि व्यक्ति अपने जीवन में शादी भी हो गई, विवाह भी हो गया, समाज के साथ में आपने एक दूसरे को चाहा, वो रिश्ता भी एक अटूट रिश्ते के साथ पे बंद करके आप आगे बढ़ गए, लेकिन बीच में कुछ ऐसी चीजें आना शुरू हो गई जहां पे व्यक्ति के मन में ऐसे विचार आने शुरू हो गए कि मैं आपके साथ में अब मैं नहीं रह सकती हूँ, या फिर मुझे आपसे तलाक चाहिए, या फिर मुझे आपसे डाइवोर्स चाहिए। तो आज मैं उसका सबसे बड़ा कारण ये होता है कि आपके पत्रिका में लग्नेश अगर आपका बुध है, चंद्रमा अगर चतुर्थ स्थान पे जाकर के विराजमान हुए हैं, पंचम स्थान से चंद्रमा की अगर युति बनती है, साथ में जो सप्तम स्थान होता है, सप्तम स्थान पे अगर सूर्य और बुध एक साथ में विद्यमान हो जाते हैं, द्वादश स्थान पे कोई पापग्रह विराजमान होता है, तो ऐसे स्थितियों में पति पत्नी के बीच के जो मधुर रिश्ते होते हैं उनमें अनबन हो जाती है, व्यक्ति की सोच नहीं मिल पाती, व्यक्ति के विचार नहीं मिल पाती, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक होता है और चंद्रमा चतुर्थ स्थान का चंद्रमा खराब माना जाता है और चंद्रमा पंचम स्थान से युति बना रहा है, तो जिसका तात्पर्य ये होता है कि आपकी और उस व्यक्ति के जीवन में कभी भी सोच और विचार वगैरह नहीं मिल पाते, जिसके वजह से हमेशा हमेशा खिन्नता के विचार आपके मन में आते ही रहते हैं। अब मैं बात करूंगा, अगर व्यक्ति के जीवन में शादी विवाह को लेकर के लगातार रिश्ते आ रहे हैं, बात नहीं बन पा रही है, तो उस बात बनाने के लिए एक आपका महा उपाय आपको करना बस इतना ही है कि सोमवार के दिन भगवान शिव जी के मंदिर में आपको जाना है। मंदिर जाने के उपरांत में आपको पीसी हल्दी ले लेना है और भगवान शिव जी के ऊपर आपको चढ़ाना है और मन में आपको उच्चारण 21 बार बोलना है, ओम नमः शिवाय। ऐसे धीरे धीरे आपको 21 बार मन में आपको मंत्र का उच्चारण करना है। उच्चारण करने के उपरांत में आपको एक दर्जन आपको केला लेना है। एक दर्जन केला आपको भगवान शिव जी के अर्घ्य के पास में आपको चढ़ाना है। चढ़ाने के उपरांत में आधा दर्जन केला आपको वहीं पे छोड़ देना है और आधा दर्जन केला आपको लेकर के बाहर आ जाना है और वहीं पे बैठे जो गरीब लोग होंगे उनमें आपको वितरण कर देना है। ध्यान बस यही देना है कि आपने जो केला का जो प्रसाद चढ़ाया है उसको आपको खुद को सेवन नहीं करना है। साथ में माता कात्यायनी की आप आराधना करें, माता कात्यायनी की पूजन करें और शुक्रवार के दिन माता कात्यायनी को खीर अर्पण करें, रिश्ता आपका पक्का होगा। आगे बात करेंगे, अगर आप किसी रिलेशन में हैं, आप अगर शादी विवाह बंधन से बंध चुके हैं, लेकिन आपको ये लगता है कि हाँ हमारे और उनके बीच में वो रिश्ते मधुर नहीं रह रहे, हमारे और उनके बीच में वो रिश्ते अक्सर टूटने की कगार पे जैसे आपको लगता है नजर आ रहे, तो आपको मैं उसका उपाय मैं बताता हूँ। आपको करना क्या है कि जहाँ पे आपका बेडरूम हो तो सबसे पहले तो बेडरूम को आपको बहुत साफ सुथरा रखने की ज़रूरत है। बेडरूम में आपको जूठे पात्र, जूठे बर्तन किसी भी अवस्था में आपको नहीं रखना है। दूसरे नंबर पे आपको जहाँ पे आपका शयन कक्ष है वहीं पे आपको एक पात्र लेना है। पात्र के अंदर आपको जल भरना है। जल भरने के उपरांत में गुलाब की थोड़ी पत्ती आपको लेना है और उसी पात्र में आपको डाल देना है। डालने के उपरांत में थोड़ा आपको सिंदूर लेना है और सिंदूर जब आप लेंगे तो माता कात्यायनी जी का आप स्मरण करेंगे और माता कात्यायनी से आराधना ये करेंगे कि हाँ हे माता कात्यायनी, मेरे जीवन में या मेरे रिश्तों में जो अनबन या मेरे रिश्तों में जो खटपट जो हो रही उसको कृपया करके दूर करें। तो एक चुटकी सिंदूर आप उस पात्र में डाल देंगी और वही जो सिंदूर बचेगा आपके हाथों में उस सिंदूर को आपको कंठ पे लगा लेना है। कंठ पे लगाने के उपरांत में वो जो पात्र है तो अपने बेड के नीचे आपको रख लेना है। रखने के उपरांत में आपको सो जाना है और जैसे ही आप सुबह उठेंगे तो दाहिना पैर आपको पृथ्वी पे पहले रखना है और बासी मुंह आपको जाना है अपने घर के बाहर और उस पात्र का जो जल है तो अपने शरीर पे एक बार अपने दाहिने हाथ से आपको छिड़क लेना है। छिड़कने के उपरांत पे उस जल को आपको किसी पौधे में आपको डाल देना है। बस आपको ध्यान इतना ही देना है कि वो पौधा कटीला नहीं होना चाहिए। साथ में आपको उसी दिन माता संतोषी जी के मंदिर में आपको जाना है और वहीं पे सूजी का आप हलवा चढ़ाएं। आपके रिश्ते में आप देखेंगे वो मधुरता आएगी और जो रिश्ता टूटने की जो कगार आपको दिख रही, आपसे फिर पहले जैसे रिश्ता आपको मजबूत बनता हुआ नजर आएगा। फिर आपसे आपका जो प्रेमी है या फिर आप जिस व्यक्ति के साथ में बहुत सारा प्यार करते हैं, फिर आप पुरानी वाली मनोदशा में आप देखेंगे। खास तौर पे ये उपाय देवियों के लिए है। अगर आपके रिश्तों के बीच में नोकझोंक हो रही है तो आपको कैसे दूर करें, आपको शुक्रवार के दिन राधा रानी के मंदिर में आपको जाना है। साथ में एक जोड़ी आपको गुलाब के फूल ले लेने हैं। फूल लेने के साथ में आपको कुछ पीस आपको गुलाब जामुन ले लेना है।
गुलाब जामुन लेने के उपरांत में आपको एक लाल कलर की आपको साड़ी लेना है, साथ में 5 श्रृंगार का सामान लेना है। श्रृंगार का सामान आपको इच्छा अनुसार से लेना है, लेकिन दो चीजें आपको शास्त्रवत तरीके से लेना है, जो कि सिंदूर साथ में मेहंदी। आप मेहंदी और सिंदूर के साथ में वो 5 प्रकार की जो भी सामग्री साड़ी के साथ में है वो राधा रानी को आप अर्पण करेंगे। अर्पण करने के उपरांत में वहीं पे एक देसी घी का आप दिया जलाएंगी और राधा रानी का आप स्मरण करेंगी। और राधा रानी का स्मरण करने के बाद में भगवान कृष्ण का आराधना करना है। क्लीम कृष्ण क्लीम, इस मंत्र को आपको वहीं पे 51 बार आपको जाप कर लेना है। जाप करने के उपरांत में उसमें से श्रृंगार के सामान में से दो वस्तु आपको उठा लेना है, सिंदूर और मेहंदी। सिंदूर जैसे ही आप मंदिर से बाहर आती हैं तो वो जो प्रसाद है लोगों में वितरण करें, खास तौर पे आप भी उसका सेवन करें। सेवन करने के उपरांत में जैसे आपके पति हैं, पति के साथ में आपका रिश्ता ठीक नहीं चल रहा है तो वो प्रसाद आप विशेष तौर पे अपने पति जी को सबसे पहले खिलाएं, उसके बाद में लोगों में वितरण करें। या फिर अगर आपका प्यार है आपसे वो बिछड़ रहा है तो वो प्रसाद ले जा करके अपने प्रेमी को आप खिलाएं जा करके, प्रेमी या प्रेमिका आप लोग खिला सकते हैं। खिलाने के उपरांत में आपको ये करना है कि विशेष तौर पे जो सिंदूर होगा, सिंदूर को अपने ललाट पे आपको रोज लगाना है। जो मेहंदी है बुधवार के दिन आपको अपने हाथों पे रचाना है। आप यकीन माने आप अपने रिश्तों को देखेंगे फिर वही पुरानी वाली स्थिति में फिर वही मजबूती नजर आएगी। तो ये रहा दोस्तों, हमने शादी और विवाह के बंधन में मैंने जाना। अगर आप व्यक्तिगत तौर पे अपने जीवन में या फिर अपने पत्रिका के बारे में जानकारी चाहते हैं तो बेझिझक आप नीचे फ्लैश किए जा रहे नंबरों पे आप डायरेक्ट आप हमसे जुड़ सकते हैं, वह हमसे बात कर सकते हैं। साथ में मेरा आप लोगों से एक विनम्र निवेदन है, मेरी दी गई हुई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो कृपया करके लाइक करें, शेयर करें व चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मुझे दीजिए इजाजत, हम फिर मिलेंगे कुछ विशेष जानकारियों के साथ में। तब तक के लिए आप व्यस्त रहें, किसी को निराश ना करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।
MEDIA4SUPPORT NEWS के इस बुलेटिन में बस इतना ही। न्यूज अपडेट के लिए जुड़े रहें हमारे YouTube channel, Facebook, Telegram, Instagram, Twitter को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करना ना भूलें। नमस्कार।